Hello my dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे various step in estimating the cost. यानी कि जब भी कॉस्ट को एस्टिमेट करते हैं तो वेरियस स्टेप कौन-कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो कि हमें फॉलो करते हैं, फॉलो करने चाहिए। तो क्या-क्या करने चाहिए शुरुआत में? फर्स्ट ऑफ ऑल प्रिपेयर करना चाहिए लिस्ट ऑफ नेसेसरी पार्ट या कंपोनेंट जो कि प्रोडक्ट में लगने वाले हैं। यानी कि जो नेसेसरी कंपोनेंट या जो भी पार्ट्स जो भी प्रोडक्ट के होने वाले हैं उसकी लिस्ट बनानी है, एक प्रिपेयर करनी है, एक लिस्ट तैयार करनी है कि कौन-कौन से पार्ट है, कौन-कौन से ज़रूरी पार्ट है जो कि लगेंगे प्रोडक्ट को बनाने के लिए। देन नेक्स्ट क्या है, decide whether the part और component should be manufacture और purchase from the economic point of view. हमें देखना है कि जो जो पार्ट की लिस्ट बनाई है इनमें से कौन-कौन से ऐसे हैं जिसको हम बाहर से परचेज कर सकते हैं, बिकॉज, अ, हमें देखना होता है कि इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू देखना पड़ता है। तो इकोनॉमी को देखते हैं तो हमें ऐसे कंपोनेंट को देखना होगा कि या जो से कंपोनेंट हम मैन्युफैक्चर कर सकते हैं उसको तो हम मैन्युफैक्चर करेंगे इजीली अगर कर सकते हैं तो, लेकिन अगर मान लो जिसको परचेज करने की रिक्वायर्ड है तो हम वहाँ से परचेज करेंगे। तो उस चीज़ का भी देखना है कि कौन सा पार्ट या कंपोनेंट हमें मैन्युफैक्चर करना है या फिर परचेज करना है। Then next prepare the process sheet showing various operation in a sequence. एक प्रोसेस शीट बनानी होती है, प्रोसेस शीट तैयार करनी होती है। नेक्स्ट, जब भी हम कंपोनेंट पार्ट या जो भी डिसाइड करते हैं कौन सा, तो प्रोसेस शीट मतलब कि एक जो भी कंपोनेंट है उसको बनाने के लिए कौन-कौन से ऑपरेशन को फॉलो करना होता है, तो प्रोसेस शीट तैयार करते हैं। यानी कि सी इसमें, अ, वेरियस ऑपरेशन सीक्वेंस में होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड कौन-कौन से ऑपरेशन होंगे, तो एक सीक्वेंस में वाइज ऑपरेशंस होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, make a list of material required for each part, यानी कि हर एक पार्ट को बनाने के लिए मटेरियल क्या लगेगा। Next, make a list of tool machinery equipment required for production, यानी कि, अ, टूल्स कौन-कौन से लगेंगे, अ, या मशीन्स क्या-क्या लगेंगी, इक्विपमेंट्स कौन-कौन से यूज होंगे प्रोडक्शन करने के लिए, ठीक है। Next determine the cutting speed feed for all the operation involved. जो भी ऑपरेशन इन्वॉल्व हो रहे हैं मशीन उस पर काम करेगी तो उसके लिए हमें देखना होगा कि पर्टिकुलर कंपोनेंट के लिए क्या स्पीड चाहिए, क्या, अ, फीड चाहिए, मतलब क्या फेवरेबल कंडीशन है जो कि मशीनिंग करते टाइम में या जो भी है, अ, दौरान होने चाहिए, तो उसका, अ, निकालने के लिए हमें देखना होता है कि किस कंपोनेंट की क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, ठीक है। देन जो भी मशीन पार्ट है, यानी कि मशीन टाइम देखना होगा, यानी कि इस पार्ट को बनाने के लिए पर्टिकुलरली मशीन को इतना टाइम लगेगा, ठीक है। यानी कि मशीनिंग टाइम देखना होगा कि हमें पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बनाने के लिए, यानी कि एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए इस मशीन पर्टिकुलर मशीन में, अ, इतना टाइम लगेगा।
कैलकुलेट द टोटल टाइम, यानी कि एक, अ, कैलकुलेट करना है टोटल टाइम कितना लगेगा, यानी कि हर एक मशीन पे, अ, यानी कि इस मशीन पे यानी कि पाँच मिनट लग रहे हैं, जैसे इस मशीन पे दस मिनट लग रहे हैं, तो इस तरीके से हर एक मशीन का अलग-अलग टाइम होगा। और एक प्रोसेस जो है जो कि सीक्वेंस में होगा, यानी कि फर्स्ट प्रोसेस, सेकंड प्रोसेस, उसके बाद मशीन है तो एक मशीन पे इतना टाइम लगा, तो क्या होगा लास्ट में हमें टोटल टाइम, सबको टाइम को जोड़ देंगे, टोटल टाइम आ जाएगा। टोटल टाइम कैलकुलेट, अ, करते हैं। उसके बाद में एस्टिमेट कर, यानी कि अलाउंसेस को एस्टिमेट करते हैं, क्योंकि टाइम तो वो तो एक मशीन आइडल कंडीशन में वर्क कर रही है तो उसके लिए आइडल जो कि फेवरेबल टाइम होता है। बट एस्टिमेट, अ, जो लगाते हैं हम अलाउंसेस को ऐड करते हैं, यानी कि handling time, setup time, machine को एडजस्ट करने के लिए जो टाइम लगेगा, या डाउन टाइम एलिमेंट जो कि, अ, एक्स्ट्रा टाइम लगता है, ठीक है। तो उसके लिए हम टोटल टाइम निकालते हैं सभी कैलकुलेट करके, उसको मतलब टाइम निकालना पड़ता है सीक्वेंस के अकॉर्डिंग अलाउंसेस को ऐड करके। Then estimate the total cost, total material cost of the product. फिर उसके बाद, हम्म, क्या करेंगे, एस्टिमेट करेंगे टोटल मटेरियल कॉस्ट किसी प्रोडक्ट के लिए क्या रहेगी, ठीक है, एस्टिमेट अंदाज़ा लगाएँगे कॉस्ट, यानी कि टोटल मटेरियल कॉस्ट क्या रहेगी। Then calculate the total labour cost involve in manufacturing, यानी कि कैलकुलेट करेंगे लेबर्स जो कि यूज़ हो रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ओनली लेबर्स की कॉस्ट क्या रहेगी, लेबर की कॉस्ट अलग से देखेंगे, मटेरियल की कॉस्ट अलग से देखेंगे, और जो प्राइम कॉस्ट बाय, जैसे कि, अ, प्राइम कॉस्ट को कैलकुलेट करेंगे जिसको कि मटेरियल कॉस्ट और, अ, लेबर कॉस्ट है, यानी कि पहले तो इंडिविजुअली लेबर, अ, के लिए इतना कॉस्ट लग रहा है, मटेरियल के लिए इतना कॉस्ट लग रहा है, फिर उसके लिए प्राइम कॉस्ट निकालेंगे। प्राइम कॉस्ट क्या होती है, अ, material cost plus labour cost, ठीक है। तो फिर उसके बाद फाइंड करेंगे ओवरहेड चार्जेस, ठीक है। ओवरहेड चार्जेस वही होते हैं जो सेल्स के दौरान जो कि एक्टिविटीज़ हुई, ट्रांसपोर्टेशन, पैकेजिंग, तो ये जो एक्स्ट्रा जो लगती है ना ओवरहेड चार्जेस में आते हैं, उसको कैलकुलेट करेंगे क्या रहेगा। कैलकुलेट करेंगे, उम, total cost by adding prime cost and overhead cost, यानी कि टोटल कॉस्ट निकालेंगे जो प्राइम कॉस्ट आई थी प्लस जो ओवरहेड आई थी, ठीक है, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे, ठीक है, तो हाँ क्या आ जाएगी, टोटल कॉस्ट आ जाएगी। फिर उसके बाद ऐड करेंगे suitable profit margin to the total cost for sale price. Sale price setup करने के लिए यही तो होता है ना कि टोटल कॉस्ट में हम हमारा क्या मार्जिन रहने वाला है, किस मार्जिन को हमारे को चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, तो उसी के अकॉर्डिंग हम प्राइस, अ, सेलेक्ट करते हैं कि पर्टिकुलर क्या प्राइस होने वाला है, यानी कि सेलिंग प्राइस क्या रहेगा, सेट करते हैं। Then decide, uh, a suitable discount for distribution distributor and add this to sale price to calculate the market price. अब सेल प्राइस तो हमने कैलकुलेट कर लिया, यानी कि एम आर पी जो भी मतलब होता है, तो उसके बाद बट हम डिस्काउंट देते हैं उस पर भी, जो भी हम लेने वाले डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं उनको देते हैं, because, a, distributor उसको मार्केट में लेके जाएगा तो डिस्ट्रीब्यूटर के लिए अलग प्राइस होता है, ठीक है, और जो मार्केट में जो आएगा प्रोडक्ट उसके लिए अलग प्राइस होता है, तो ये सब कैलकुलेट करते हैं।
नेक्स्ट क्या है, send this cost structure to the management for necessary approval, यानी कि जो मैनेजमेंट होता है उसको सेंड किया जाता है इस कॉस्ट स्ट्रक्चर को पूरा बना के तैयार करके, पूरा डॉक्यूमेंट तैयार करके ये मैनेजमेंट को दिया जाता है, यानी कि अप्रूवल के लिए। बिकॉज जो भी जिसने बनाया है बट एक टॉप लेवल पे जो काम करता है उसको भी अंदाज़ा होता है, वो क्वालिफाइड होता है, प्रॉपर एक्सपीरियंस होता है, तो ये सब एस्टीमेट जब भी लगाते हैं तो वो अप्रूव करता है उस चीज़ को कि क्या ये सही है या गलत है। अगर जो भी चेंजेस होते हैं तो उसको फिर दोबारा से रिव्यू किया जाता है, तो इस तरीके से किया जाता है। आई थिंक आपको डिस्कशन हेल्पफुल लगा है। अगर वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर करना। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.